नमस्कार मैं बल्जी डागा पिनेकल पॉजिंग सेंटर से आप सभी का सवावत करता हूं और आज हम करते हैं ता मोस्ट इंपोर्टेंट हंडेड मैट्रिक्स पॉर ऐसे से सीजियर इसके ओरड़ी हमने यह जुझा दस पार्स कर लिया है और यह है फिप्टिन पार्टस नमबर एलेवन टोटल इसकी तंप्ती सीरीज होगी शोर्ट ट्रिक्स से एलेटिट हमने फिप्टी ट्रिक्स कर ली हैं और हम आगे इसको कंटिक्व गरेंगे इस पर्जंटेशन इस एलस्ट आवलेबल इन अब देखते हैं क्या या ट्रिक की बजाए में अगर प्रोच भी वर्ड यूज करूं कि क्या है इस मेर में इसके जरी क्या मैसेज देना चाहता हूं यह मैं सुखना है अर्या उदोम अब अब आप आप इस सिफ सीछ घंड़ प्रोच इस इस किसे में देखते हैं क्या में तो प्रोच भी आप इस स्य देखते हूं और दो की लिए का लिए टीकिर क्यांट पीटो अ mesma प्र Principal करतेरी से एंप में इसोटों में शेडмы सूब निए धारिंगर्या ।, शेल किण क्या तेहरा क सिब्ल army अग्जय कर शेंद तेंट ले कि में अरी अर्म मेंट झुकतव, प्षय में शेड awhile compare ऑ्षय में दौंश वो एंयों Beij जड सा औरेस्ट 620 फटरे सफ घड से 10 इसे थई प्रीप यह बीड जमें अडだूंड अज फ्äs industry we have given the area of this now how will you find the area of this we have given area of entire and then we have given this site so there are two property here which will be important और इसमे आम तो पे शोटे निये प्रोपरेटी भूल जाते हैं इसलिह मी इस को शीन को याम पे लाया हम ताकि एक बार रिफ्रेश हो जाए अगर कोई भूल गाए तो कि इस तरह उसक्रोशन हो कैसे सब्सक्रोपेटी द्वारा तो क्रोशन क्या दिया हो रहा है तो क्या है कि शियुलर एक सब्सक्रोशन है एगल और यह बराबर हो यह परलेल है तो तीसरे एंगल अपने आप बराबर रहा होगा तो यह सब्लार एंगल प्रोपेटी लेगी इसमें आएक सम्दर एक सब्लार एक सरण है area of property क्या होती है area of axy और area of abc triangle abc इसका जो ratio होता है इसका जो ratio होता है उस corresponding side के स्क्वेर के बढ़ाव रखता है और क्रोस्पंडिक साइड है यहां पर त्री स्क्वेर और एट क्योंकि यह टोटल टोटल एट हो गया है है आज प्रस्टी एट एट का स्वेर यह बन दंता है area हमें निकालना है इसका axy को मैंने x कर दिया है और area abc दिया उल्गार 16 और ax 3 है और ab हो 8 है यह corresponding side हो गई इसकी 8 और 3 यह property बहुत जादा important होती है कई question में use होती है क्या है property area of two similar triangle is equal to the area of the square of the corresponding side तो x के वनी का इसका area जाएगा इससे कितना होगा इसका area देखिए जी 64 हुआ इसका नाइन बाइफ फोर हुआ 2.25 बोल सकते हूं 2.25 नाइन बाइफ फोर जी इसका area जाएगा अब आता है कि हमें निकालना है BXY BXY इसका area क्या होगा इसका area कैसे निकालना है तो बहुत important property होती है और वो क्या है इसका area और इसका area 3 और 5 के ratio में होगा क्यों होगा ratio में अगर मैं AXY और XBY ये बात करूँ तो base क्या है जन्न होगा 1 बाइक 2 base इंटो height होता है Height दोनों के इसमें सेम है Height देखिए अगर मैं यहाँ पर लगूँ तो यह maximum यह height होगी इसकी और यहाँ पर लाऊँ तो इसकी जवाज़ बढ़ाएंगे इसकी maximum height होगी इसके height और height और यह cancel होगा तो इसलिए अगर मैं यहाँ पर ऐसे करता है B1 इंटो H यह दोनों cancel हो जाता है क्योंगी बराबर है तो जितना उसी ratio माइबा जितना की उसका ratio है तो देखिए इसका area क्या होगा फिर इसका area है 3 3 और 5 गा ratio है यह side का आप बोल सकते हैं 3 और 5 और यह दियावादा है कि 3 वाली का 2.25 और यहाँ पर हमें निकालना है इस वाला इसका निकालना है इसका निकालना है तो कितना हुगा X की value क्या हुई 2.25 इंटो 5 और 3 यह इसका हो गाएगा तो इसका आ गाएगा 3.75 3.75 शुरू किते area यहाँ पर हमने दो approaches learn करने की कोशिस किये और वो क्या है approach A एक तो यह approach है area of AXY और area of A, B, C इसका जो रिश्यो कोर्स्पंटिक साइड के ब्राबर होगा जो उसका area आजाएगा तो इसका ratio area का और इसका ratio है उस कोर्स्पंटिक साइड के ब्राबर ही भी होगा क्यों? क्योंकि फिर यह वाली चीज़ आने यह आम तो भी यह बहुत important होती है यह क्या होता है? 1x2, BASE INTO HEIGHT और इसका बेस इसका यह है और इसका यह है 1x2 दोने में कमन होगा height दोने में कमन है, क्यों कमन है? जितनी इसकी हाइट है इसकी उतनी इस triangle ही हाइट होगी क्योंकि इसको हम आगे बढ़ाएंगे और इसको यह वाली height तो दोनों के height बराबर है तो इसलिए इसमें ratio होगा यह दो property और उसर region जो question का approach क्या हो सकती है वो समधाने का मक्सद है आप सिदा diet कर सकते थे diet का मतलब कि इहीं से उठाथे आप सिदा यह word लिखते और फिर क्योंकि दोनों आपको पता है तो यह बाकी जो आलतो फालतो की चीज़े है वो शिर्फ teaching point उससे है student के aspect से सिदा यहां पर दो चीज़ें कर सकते थे answer होता तो इसमें answer was same next question AB is the diameter of the circle and O is its center please यह AB है यहांपे लिए सकते यह पर O is its center CD and AB intersect in such a way that CD में यहांपे लिए लिता हूं CD such that OE is equal to EB OE is equal to EB and CE 6 cm C E 6 cm दी है, E D 2 cm, E D, यह 2 cm है, find the radius रहुदा, circle, आपको यह radius निगालना है, इसका, now pause the video and try to solve this question, यहाँ पर मैं प्रोपर्टी जो आम तक इस्टेल बूलते हैं, वो यहाँ पर ला रहा हूं दोबरा, तो क्या होती है प्रोपर्टी जब दो, code intersect करें internally, उसकी प्रोपर्टी होती है, A E into E B, और E D, C E into E D, यह प्रोपर्टी आपको याद रखना है, इसका मतलब यहाँ पर A E, A E कितना है, अगर वैं इसका radius R मांद हूं, और यह A E, इसका मतलब, यहाँ पर कितना हो, यह पूरे का, इसने आदा कर दिया है, तो इसका मतलब, आप A किया, और 1 by 2 E, 3 by 2 R इसको बोल सकते हैं, और E B कितना हुआ, 1 by 2 R, C E कितना हुआ, दिया 6, और E D कितना दिया हुआ है, 2, और हमें R निकालना है, तो इसका मतलब, R बहुत असानी से अब निकाल देगे, तो कितना हुआ, देगी R, तो कितना हुआ, R square is equal to 4 into 4, 16, R is equal to 4, इसकी value 4 आजाएगे, A should be the answer, हमने यहाँ पर यह property लाए, यह बहुत important property है, internal bisect, जब दो कोड bisect करें तो, उसके बारत क्या है, कि आपके skills पर depend करते हैं, आप question को कैसे handle करते हैं, जैसे मैंने मुता, इसको R लीजिये, बजाए कि A over करने से, सिधा R रख सकते हैं, R, और यह दोनों दिये हैं, R, half R, और half R ही है, आप इसको ऐसे solve कर सकते हैं, तो इस question की approach ऐसे हो सकती थी, now question number 3 देखलेते हैं, if secant alpha is equal to 5 by 4, then tangent alpha divided by 1 plus tangent square alpha is equal to, इसकी value का आप, close the video, try to solve this question, देखिये, यह जो variety है, इस वार variety को हमेशा, आप Pythagos वाले triangle से solve करनी कोशी की जिए, secant होता है, 5 by 4, secant यह होता है, hypotenuse divided by 20, और 5, 4, 3, यह triplet में जाती है, triplet का आते है, 3, 4, 5, 6, 8, 10, जो Pythagos की थिर्म होती है, उससे लिए के triplet बोलते हैं लोग उसको, और अपने आप में, अगर आप मेरे दूसरे lecture देखेंगे, आज जिसमें क्या थिरी समझाई गई है, जोगर बिस लेए, तो वहाँ पर triplet के पर हो जादा डिटेल बता है, तो आप देख सकते हैं, 3 by 4, यह है, अच्छा, tangent क्या हुआ, इसमें tangent है, 3 by 4, 3 by 4 गो लिख सकते हैं, उसके बाद क्या हुआ, 1 plus, और 3 by 4, means 9 by 16, 3 by 4 का square हुआ, तो 9 by 16 हुआ, या दूसरे सब्दों में आप लिख सकते हैं, 25 by 16 यहां पर, इसका, 25 by 16 है, तो इसका हुआ क्या, 3 by 4, 25 यहां पर, और 16 उल्टा हो जाता है, तो 12 by 25 इसका answer हो जाए, बी शुड़ी दा आंसर, यहां पर जो मेसेज देना के कोशिश की है मैंने, और क्या प्रोश होनी चाहिए, क कि वो पाइथा को इसका यूज करें, बजाए कि इसी फोर्मूले के कनवर्जन के, वो आपको ज्यादा जल्दी मंजिल तक पहुंचाएगा, कितना होगा, यह तो क्या डिस्काउंट के कोश्टन होते हैं, वो कंपेरिटिवली ज्यादा आते हैं सच्छी में, बजाए कि प्रोफित अदो हो सा दूसरे चप्टर्स की, यह सच्छी में नहीं रख दिया है, यह सच्छी में सच्छी डिस्काउंट का फॉर्मिला आप बोल सकते हैं, यह टेक्नीक होती है, तो कितने में गोला, 36 पलस 4, minus 36 into 4 144 divided by 100 1.44 136 into 4 144 divided by 100 1.44 इसमें आया है ये और उसमें होता 40% तो कितना difference हुआ 40 to 40 के से सिर्फ ये difference हुआ कितने percent का difference percentage है ये हुआ 1.44 percentage का difference हुआ 1,00,000 के कितना हुआ तो obviously 144 जरूर होगा उसमें 400 है 1440 1440 हुआ क्योंकि और इसके अलावा इस range में आंसर नहीं आपको further calculation नहीं जरूरत नहीं है आप कट कर सकते हैं calculation नहीं है सिधा आप option देख सकते हैं और answer तो जब भी इस तरह की variety के question आए जिसमें के difference वाले हो और success और discount हो आप सिर्फ यह वाले से यूज कीजिए यह आगे और question करने की solve करने जरूरत नहीं है पुरा question number 5 देखते हैं a does 4 by 5 of a piece of work in 20 days he then calls in b and they finish the remaining work in 3 days how long b alone will take to do the whole work आप को पताना है how long b alone will take to do the whole work post the video try to solve this question how will you solve हम देखते हैं यह question दो variety मारता है एक तो यह आपके सामने है और एक आउंतर में जो जाड़ा आती होई होती है कि बताओ दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे how much time will they take to complete the whole work यह question होता है तो यह आए कि होड़ वर तो आप बिसला आप बिना पैन कोफी निकाल सकते हैं question को समझिए इस line में answer है अगर यह आए कि दोनों मिलकर उस काम को कितने time में करेंगे आम तो वो question आता है तो कैसा करेंगे कि 4 by 5 piece of work in 20 days पीच दिन में करता है ए इसका मतलब बाकी काम कितना बच गया 4 by हो जाता है तो 4 वटे 5 काम हो जाता है 4 by 5 काम हो जाता है बाकी कितना बच आप 1 by 5 और वो करते है दोनों मिलकर then call in B and they finish the money put in 3 days 1 by 5 काम करता है 3 तीन दिन में तो पूरे काम कीतना करेंगे 15 days में आंसर 15 days होता अगर सिर्फ इतना या आनता है तो इसका मतलब सिधा आप देखकर statement देखकर आप आंसर दे सकते थे कि जितना काम बचा हुआ है वो तीन दिन में हो रहा है तो पूरा काम कीतन दिन में होगा ऑई अञर लेकिन यहां पर यह द्र यह द्र बी पूरा काम करते है fifteen days में अब आप बल सकते हैं question यह भी बन गया है एप लस बी यह 15 days में काम करतें पूरा और यह करता है पूरा काम फोर वाय फाय पाय पाय काम करता है तोँटे डे डे बेस ने दीक है पूरा काम किसे दो हां जारे देद इन में करेगा एगा तो तुंती हिऑं इंटु उसको भाई दे दे, LCM होगा, तो एक दिने का काम कितना हुआ जाबे, एक दिने का काम, थी यूनिट, 75 वाई, 25 दिन में करता है, 75 यूनिट, एक दिन में करता है, 75 और वन डे में कितना हुआ, 5 यूनिट, इसका मतलब एक करता है, 3 यूनिट, एक प्लस बी करता है, 5 तो 75 करने में कितरा समय लगा एक दरी दो इमिट करने में 75 वाइट टू समय लगा यह शुट भी दा आना सकता तो फिर आपका यह question यह बन जाता है तो यहाँ पर जो message है इस question दरी है कि दो टाइप गी variety होगी अगर जो उपर वाली आती है सिधा line से आप कर सकते हैं और जो यह इस तरह variety आएगी तो आपको फिर इस format में A प्लस B आगया जो आप manually निकाल सकते हैं आप A 25 हाई इसको उल्टा करेंगे दो तो आप B भी निकाल जाएगा तो इस वाल question को आप ऐसे solve कर सकते हैं तो आज हमने यह जो five tricks है या five approaches है या five variety है या इसकी approach का होने चाहिए वो चीज़ें करने कोशिश की है जो कि एससे सीजल के पैट और important questions होते है इसके अलावा हम एक टायर टू सेरी टेस्टरी स्टार्ट कर रहे है इंडिया की सबसे बड़ी टेस्टरी इस 80 टेस्ट होंगे उसमें 40 math selected और 40 English selected टायर टू में math में 100 question आते हैं दो गंटे भी करने होते हैं और English में 200 question आते हैं दो गंटे भी करने होते हैं 400 question Marks की questions होंगे जो आप बोल सकते हैं 400 में से आपको अगर जोड confirm करनी है 350 score होना चाहिए आप बोल सकते हैं कि जो major contribution होगा decide कर देने कि जो होगी या नहीं होगी वो टायर 2 ही होता है क्योंकि टायर 1 से आगर टायर 1 में 120 के आसपास आते हैं 120-30 के आसपास तो लगवर 3 times आप बोल सकते हैं कि टायर 2 धाई से तीन गुणा है टायर 2 है वो उसके वेटेज हो रही है टोटल में तो टायर 2 जादा important होता है कहीं जादा टायर 1 इसलिए आसे होता है कि टायर 1 पर ले क्वालिफाई भी करना होता है लेकिन अगर आपने अच्छी त्यार ही है तो क्वालिफाई करना इतना मुद्दा नहीं है क्वालिफाई दुनिया कर सकती है लेकिन असली चैनल है जोब लेना और वो भी हायर रेंग पे तो उसके लिए अभी से आपको comprehensive approach अपनानी होगी जिसमें कि टायर 2 में जो questions होंगे so आप मैच में आप वो ज़्यादा होते हैं लेकिन narration है एक्ट्व पेशिवाई से उसका इस्तेमाल common error finding में होगा तो वो उसका रोल हो ज़्यादा होता है तो जो ये series है वो start करें 13 June आप जाइन करना चाहें तो जाइन कर सकते हैं इसकी सबसे advantage होगा और जो उनीक चीज़ है और बहुत बड़ी चीज़ भी है कि हर question की video explanation होगी मतलब कि पूरा question सोल किया जाएगा video solution तो होगा ही होगा लेकिन वो video solution भी होगा video solution हर question का चाहिए वो मैं थो या English आप बहुत सकते हैं कि English के 200 question अगर आपको 200 question का solution मिलता है नीरो मेडम solution बनाती है आपको पता होगा कि जो इस channel के आप video देख रहे होगी नीरो मेडम में सब जानती हैं उसाहिद तो आप हर question जब उनसे सिखेंगे कि किस question कैसे सोल करना था कैसे error finding करना थी क्योंकि इसमें शाहिद टायर 2 में English में time issue नहीं हो लेकिन आपकी accuracy और English की जानकारी होना बहुत important होगा तो जब आप इतने बड़े scale पर करेंगे तो मुझे लगता है कि टायर 1 में score होगा क्योंकि टायर 1 में score English और math का अगर आपका बहुत अच्छा होता है reasoning असान होती है आमको अगर आप प्रेक्टिस कर लेते हैं तो जो सब-से बड़ा challenge बचे फिर वो challenge बचना है सिर्फ जीकेगा तो जीकेगा हमने बहुत सारे वीडियो बनाए तो मोर देन 200 वीडियो अलड़ी है और ये स्रीज जारी है video making solution तो आप वो यूज कर सकते हैं जिससे कि उसमें भी 30 प्लस score आपका आए जीके में तो total एक situation में पहुंच सकते हैं कि वहाँ जोग की समावना कापी ज्यादा इसमें 80 टेस्ट होंगे जैसे मैंने बताया 40 math, 40 English, full 9 test होंगे सारे टेस्ट है वो online format में भी होगा जैसे अभी हाल फिलाल में CPO का exam आया है आला की level तो ज्यादा नहीं था लेकिंग फिर भी कुछ बच्चे ज्यादा comfortable नहीं है लेकिन जो लोग online टैरी करते मुझे लगता इ हम प्रवाइड करते हैं किसी भी हमारी टेस्ट में according to SSC CGL जो नए pattern है नए pattern का मतलब कि जो पिछले दो तिन साल से चल रहा है उस पे focus होगा video solution of each question along with PDF answer की और solution जैसे मैंने आपको बताया कि सबसे important बात यह होगी कि हर question आप वीडियो explanation होगा जिससे कि आपको approach के बारे में पताते हैं जैसे math में हम अभी approach कर रहे हैं उसके बाद कि आपका score कैसे अच्छा जा सकता है कि इसका नहीं जा सकता है कौन से question छोड़ने चाहिए थी इस पे ज़्यादा करना अच्छी बात नहीं है यह सारी चीज़े ज़र बिस्किस होगी तो मुझे लगता है कि इससे काफी जाला फाइदा होगा अब इसे हम टायर टू जी स्टार्ट क्यों करें कि एक तो कि टायर टू में मेजर होगा जैसे मैंने बताया कि फोर एंड में से थ्री फिप्टी या थ्री टॉंटी से उपर आपका score ही होना चाहिए जो कि लगवए लगवए थ्री टाइमस है इसका contribution जितना टार वां में हो जब आपका confidence हाई होगा क्योंकि आप सिधा ही एक बड़े लेवल पर हाई लेवल तो नहीं बहुत हम है क्योंकि लेवल सेम होता है हम कभी भी question का level high रखने के unnecessary question नहीं करते क्योंकि ये बहुत dangerous है important thing होगी इसमें कोई बुन जाए इसमें हद का भी सक नहीं होना चाहिए time management आपको help होगा जब आप स्टार्टिं से time management पे 2 गंटे में 100 question इसका एक गंटे 50 question या 50 मेंटे 50 question जब कर रहे हैं तो आपको आज़त पड़ेगी और focus होगा और अगर exam online होता है तो इसमें कहें कि 2 गंटे लगाता एससे सीजी लिए जिसमें की math एक बहुत important roller करता है बैठना भी असान नहीं होता है exam में 2 गंटे screen पे लगाता टेस्ट देना इतना असान नहीं होगा pressure में तो यह series 13 से जून से start होगी आप इसको join करना चाहिए तो कर सकते हैं two full length test every week one math और one english दो टेस्ट अगर एक week में करते हैं तो मुझे लगता है अच्छा आपका प्रियास होगा अपना score को implement करने के लिए इसका होगा चाहर से पांच वीक होते हैं एक एक महिने में तो लगभग आप और जो आट से दस टेस्ट है आपके एक महिने में होंगे अग से दस टेस्ट पर मंथ और ये तीन महिने के आसपास अभी टाइम बचा हुआ है तो लगभग आप 20-35 तेस्ट कर लेते हैं अगर दो मिने बीपुचे हैं तो दो मिने में जादा ओजिशनी ये स्टम्बर के आसपास exam होगा तो उसमें अगस्त के आखिर में इस्टंबर में तो लगभग आप 20-30 टेस्ट कर पाएंगे जो कि अच्छा है और इसमें उसके बाद आपने एक अच्छा प्रेशर हैंडल करना भी शिखा और बाद में प्रेशर इतना बड़ा बुद्दा नहीं होगा फिर आपके पास Automatically we'll cover syllabus multiple times अब हर अच्छा आप पूरा मेहत का टेस्ट कर रहे हैं या एक अच्छा मेहत का टेस्ट इसका आप complete syllabus आप cover कर रहे हैं ऐसे इसका आप complete syllabus है cover हो रहा है तो advantage क्या हुआ कि आपका confidence और आपकी जो coverage है जो learning है आपको भूलने की सिर्मावना कम होगी हमेशा आप touch में रहे हो पूरे से रहे हो उसके after tier 1 अगर tier 1 जब हो जाएगा exam तो यह जो यस rule है इसमें तेजी लाए जाएगी और 4 test है पर week होगी मुझे लगता है चार test है उससे जो 80 test का target होगा वो पूरा हो जाएगा और 4 test आप week में करते हैं जब tier 2 का exam होगा तो sufficient preparation ऐसे कोई reason नहीं होगा कि जिसमें job confirm नहीं हो अगर आपका level of average है तो भी तो भी balance आपने तयारी किये वरना student करते हैं कि tier 1 का exam में बात कई दिन rest करते हैं और tier 2 में जैसे date आती है तो सोचते हैं तब तक क्या है कि tier 1 वाली चीज़े भूल दखते हैं तो यहाँ पर आपको consistency देखने को मिलेगी और वह बहुत जादा important होगा हाँ तो जोई टायर टूट इसरी जब आप SSC CGL हमारी website www.sscccgl.pinnacle.com अगर आप इस साइट पर जाएंगे यह हमारी official साइट है तो वहाँ पर 80 product आपको बिलेंगे राइट साइट में का logo 80 product पर क्लिक रहेंगे तो आपको 15, 16, 17 यह तीन product है आपके लिए applicable होगे अगर आप टायर वन यह math English दोनों की करना चाहते हैं तो यह वाला option 17 number और अगर math करना चाहते है 16 और इस स्रिफ इंगली से एकना चाहते है 15 यह option आप वहाँ पर सूझ कर सकते हैं जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यह आपको payment gateway पर ले जाएगा और वहाँ से आप नए डपन कर सकते हैं 13 अबस्ती 30 जोन सी स्टार्ट हो रहा है और अगर आप फुल टाइम कोर्स जोई ना करना फुल टाइम मींस पूरा online question वेज़ो कि आपको काफे economy पड़ता है क्योंकि टायर टो की कोर्स्त है अपने आपने 3000 है जबकि पूरे कोर्स की कोर्स्त है 6000 है और 6000 में 2016 कवर है 2017 कवर है online टेस्ट इस कवर है और टू टेस्ट इस कवर है 2017 के लिए कवरे है मैथ रिजन इंगलीज जी के वीडियो लगों 500 के आजपास वीडियो कवरे होंगे आपके पास 90,000 questions होंगे पीडियो प्रफाइल से लेगे तो इसका मतलब कि बैटरी यह है कि आप अगर फूल टाइम यह online question बैस है तो वो काफी जादा सस्ता पड़ेगा तो आप वो अपने इसाफ से देख सकते हैं जोई करना है नहीं करना है या आप अपना decide कर सकते हैं लेकिन 13 जून को जो स्ट्रेंट को स्ट्रेंट को यह आप इग्नोर कर सकते हैं कि उनके लिए automatic है वो 13 जून से start हो आपकी test है start कर जाएंगे इससे आपका confidence level है वो tire one में भी काफी जादा help करेगा उमीद करता हूं 140 प्लस 350 इस range में आप सोचेंगे और 100 परशेंट एख हायर range में SSC CGL 2000 है वो close करेंगे thank you very much for watching this presentation all the best